हाय गाइस रात के 11 बजे वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के साथ के लिए एक बहुत ही <laughs> दुखद न्यूज़ के साथ। अभी रिसेंटली एक रेडियोग्राफर है जो इंडिया से यहाँ पे मूव हुई थी लेडीज़ हैं और उन्होंने एक सेंट्रल लंदन में एक अच्छा हॉस्पिटल में ज्वाइन किया था। ज्वाइन करने के बाद एक या डेढ़ महीना हुआ जहाँ पे वो, मैं नाम नहीं बताऊंगा, ना ही कुछ डिटेल बताऊंगा प्राइवेसी के कारण से, उनको टर्मिनेट कर दिया। टर्मिनेट इसीलिए करा कि वो किसी भी मतलब चीज़ में अपने आप को दिखा नहीं पा रही थी मतलब काम में भी एमआरआई बोल लो एमआरआई स्किल्स में भी फेल थी पॉलिसीज़ में फेल थी पेशेंट से बात करने में फेल थी प्रोटोकॉल्स मतलब जैसे कभी कभार आप पीछे हो जाते हो तो टाइम थोड़ा शॉर्ट करके स्कैन करना पड़ता है, ये सारे चीज़ किसी में भी चीज़ में भी वो जो लोग वो डिमांड कर मतलब जो सीवी में बता रही थी या जो इंटरव्यू में बोली थी उसमें नहीं कर पा रही थी। कभी कभार देखो लक की वजह से कुछ लोगों का इंटरव्यू पास हो जाते हैं, फिर बाद में जाके ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो ये जो लेडीज़ है अब इनको टर्मिनेट कर दिया है उन लोगों ने अभी, और इसको लेके काफ़ी काफ़ी जगहों पे मैंने सुना है, पर्सनली सुना है कि <laughs> इंडियन रेडियोग्राफर के बारे में अच्छा बुरा लोग कह रहे हैं। हमारे डिपार्टमेंट में भी बात हुई है क्योंकि काफ़ी लोग इनको जानते वगैरह है, वहाँ के हॉस्पिटल के लोग यहाँ पे। एमआरआई एक बहुत छोटा वर्ल्ड है, इतना बड़ा वर्ल्ड है नहीं एमआरआई में। तो मेरा, मेरे को बहुत ही बुरा लगा ऑब्वियसली। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, मैं हर videos में हर चीज़ों में इतना मेहनत करके videos बनाता हूँ लोगों के लिए, हर चीज़ में मैं तीन चीज़ आप लोगों को बोलता हूँ कि ये तीन चीज़ सीख के आओ। कम्युनिकेशन, आपकी कोर कॉम्पिटेंस जो एमआरआई है, और इंग्लिश। ये तीन चीज़ के बिना यहाँ पे आप कुछ नहीं कर पाओगे। और अगर इस तीन चीज़ आपको आता नहीं है, number one communication, number two है कोर कॉम्पिटेंस जो आपकी एमआरआई है या जो भी आपकी वो है, और दूसरा है कि इंग्लिश स्पीकिंग जो लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज है वो। अगर ये तीन नहीं है यहाँ पे मत आइए, कभी मत आइए बाहर, UK में तो मत आइए अगर ये तीन चीज़ आपके पास नहीं है। UK में जितने भी प्रॉब्लम्स चल रहा है वो अलग है, पर यहाँ पे जो काम होता है वो जेन्युइन होता है। हॉस्पिटल में, डिपार्टमेंट में, एमआरआई में, क्लिनिक में, जहाँ पर भी काम होता है भाई काम जेन्युइन जेन्युइन होता है, छोटा हो बड़ा हो कोई मैटर नहीं करता, काम जेन्युइन होता है। तो अगर काम जेन्युइन आप कर नहीं पाओगे तो आपको टर्मिनेशन फेस करना पड़ेगा। आप देखो दूसरा हॉस्पिटल में जाओगे, जाएंगे, ये लड़की अगर दूसरा हॉस्पिटल में जाएगी या लड़की या लड़का जो भी है दूसरे हॉस्पिटल में जाएंगे तो उनको जॉब मिलना मुश्किल होगा। क्यों मुश्किल होगा? क्योंकि देखो <clears throat> वो लोग रेफरेंस के लिए पिछला हॉस्पिटल में फ़ोन ऑब्वियसली पता करते हैं, बोलेंगे टर्मिनेट किया है भाई, क्यों टर्मिनेट किया है, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है। अगर तुम उस एक्सपीरियंस को नहीं दिखाना चाहोगे, एक दो महीना का है तो तुम्हारा अंदर गैप होगा, छः महीने से ज़्यादा गैप होगा तो कोई जॉब देने के लिए राजी नहीं है। ये सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती है। मेरा कहने का मतलब है कि जल्दबाजी क्यों करना है आप लोगों को, क्यों जल्दबाजी करना है? अगर आप लोग थोड़ा सा वेट कर लोगे तो क्या क्या जा रहा है। <laughs> जल्दी आओगे तो ये सब चीज़ें फेस करना पड़ेगा। थोड़ा सा लेट करके ही सही जगह आना मेरे हिसाब से तो अच्छा है।
भाई ये गलतियाँ मत करो कभी भी। Thank you very much, keep watching, subscribing, thank you very much.